आज हम चैप्टर नमबर वान एक्सरसाइज वान पॉइंट वान शुरू कर रहे हैं क्वेस्चन नमबर वान है कि आपको कुछ मैटरसेज दिये गए हैं आपने इन मैटरसेज के आजर मालूम कर ले हैं तो सबसे पहले हम समयते हैं कि आजर क्या होता है किसी भी मैटरिक्स के अंदर उसके नमबर वान रोज को गिनते हैं और नमबर वान को गिनने के बाद उसको लिखते हैं तो ये इसका आजर कहलाता है तो हम इन मैटरिसेज के आजर मालूम करते हैं जैसे देखिए ए है मिट्रिक्स टू थ्री माइनस फाइव और सिक्स तो इसका ओर्डर लिखा जाता है रोज की तदाद बाई कॉलम की तदाद अब आप देखें कि यहाँ पर रोज हैं टू एक ये रो एक ये रो तो दो रो हैं और एक ये कॉलम उपर से नीचे की तरफ एक ये कॉलम तो दो कॉलम तो एक का ओर्डर है टू बाई टू बी मेट्रिक्स को लिखते हैं टू जेरो थ्री फाइव तो नमबर अफ रोज देखते हैं इसकी नमबर अफ रोज हैं दो एक ये रो एक ये तो टू बाई और कॉलम की तदाद ये भी दो कॉलम है तो इसका ओर्डर भी टू बाई टू है सी मेट्रिक्स को देखते हैं सी को लिखा हुआ ऐसे पाते हैं तो यहां देखें इसमें एक ही रो है एक रो ऐसे और हम उपर से नीचे की तरफ दो पोजिशनों को पड़ सकते हैं एक ये एक ये तो इसके कॉलम की तदाद है दो तो वन बाई टू इसका ओर्डर है इसी तरह डी देखिए डी में है फूर जेरो सिक्स तो इसमें देखें ऐसे हम इसको तीन नंबर पड़े जा सकते हैं ऐसे तो ये रोज हैं इसकी तीन और उपर से नीचे की तरफ ये एक ही कॉलम नजर आ रहा है बन रहा है तो वन तो थ्री बाई वन डी का ओर्डर है नेक्स्ट है ए ए ए को देखें ए बी सी डी टी और एफ तो इसके और्डर के लिए आप इनको तीन रोज की फार्म में पड़ सकते हैं ऐसे एक तो और तीन तीन रोज हैं और कालम है उपर से नीचे की तरफ अगर पड़े हैं तो दो पूजिशने बनते हैं तो कालम है टू उसके बाद है ए एफ अगर हम एफ को देखें तो रोव वाइज अगर हम इसको पड़ें तो ऐसे ए की रोव बनते हैं वन बाए और कालम उपर से नीचे की तरफ अगर इसको पड़ें तो फिर भी ए की पूजिशन बनते हैं तो वन बाए वाण यहां जी को देखिए तो थरी जिरो यह पहली रोव है फिर वन तो थरी यह दूसरी रोव है टू फोर फाइव यह तीसरी रोव है तो कितनी रोव हो गए तेन और कालम देखिए यह एक उपर से निज़े की तरफ दो और यहां भी उपर से निज़े की तरफ तीन तो तीन कालम हो गए तो आर्डर है थ्री बाए थ्री एच को देखें एच लिखा हुआ है हमारे पास तू थ्री फोर यह पहली रोव है 106 यह दूसरी रोव है तो दो रोव है और उपर से निज़े की तरफ अगर हम देखें तो तीन अलएदा अलएदा पोजीशन है तो तीन कालम है तो टू बाए थ्री इसका आर्डर है एक्सरसाइज है 1.1 क्वेस्चन नमबर 2 है स्टेटमेंट है क्वेस्चन की विच आफ दा फाल्विंग मैटरसेज आर इक्वल नीचे दिएगे कौन कौन से मैटरसेज इक्वल हैं तो इक्वल मैटरसेज के लिए सबसे पहली शर्त ये है कि उनके आर्डर सेम होने चाहिए तो हमें तमाम मैटरसेज के आर्डर पहले मलूम करने चाहिए तो हम तमाम मैटरसेज के आर्डर मलूम करके लिखने हैं ए में देखें एक रो है और एक ही कालम है बी में देखिए एक रो है और हमारे पास दो कालम है अब आप सी देखिए सी में देखिए के फाइव और टू के बिलकुल मिडल में साइन है इसका मतलब है कि आपने इसको सॉल्व करना है सॉल्व करने से हमें ये मिलेगा और इसमें सिंगल रो है और सिंगल ही कालम बन रो उसके बाद देखिए कि यहां डी में एक रो है और दो कालम बन रहे है यहां पर देखिए दो रोज हैं और दो ही कालम है यहां देखें कि दो रोज हैं और एक कालम सिंगल और यहां जी में अगर हम देखें तो यहां भी दोनों नम्बरों के बिल्कुल दरमयान में अलामत है हम इसको सॉल्व करके लिखेंगे तो यहां टो यहां सिक्स अब दो रोज और कालमों के तदाद है एक यहां एच में देखिए दो रोज हैं और दो ही कालम है अब यहां आई में थ्री और इन दोनों नम्बरों को सॉल्व किया तो फाइव आपको लिखेंगे तो एक रो है और दो कालम है यह दो कालम एक रोज और यहां जे में एलिमेंट को सॉल्व करते हैं फूर सिक्स जेरो तू सॉल्व करने से आपको नजर आ रहा है कि दो रोज हैं और दो ही कालम है तो पहली शर्थ के मताबबग इनके आउर्डर सेम होने चाहिए तो आप देखें के आउर्डर किनके सेम है वन बाई वन वाले एक यह है वन बाई वन का ए उसके बाद है यह वन बाई वाला सी उसके बाद देखें वन बाई वाला आउर्डर के लिहाज और कोई नहीं दूसरी कंडिशन यह है के आउर्डर सेम हों और दूसरी कंडिशन के मताबग उनके जो एलिमेंट हैं करिस्पांडिंग एलिमेंट यानि पहली पोजिशन वाला एलिमेंट पहली पोजिशन वाले के साथ दूसरे matrix में और दूसरी वाला दूसरे के और इसी तरह तमाम position वाले element बिलकुल equal होने चाहिए तो देखें इसमें एक ही element है और वो है 3 और C में भी एक ही element है और वो भी है 3 तो element भी equal हैं इस वज़ा से दूनों condition बरापर satisfy हो रही है तो A equal to C अब आप देखें कि यहां 1 by 2 है order B का अब 1 by 2 वाला यह है 1 by 2 इसके बाद एक और देखते हैं यह है अब देखें 1 by 2 वाला एक बी है एक है डी तो यहां आ गया डी और फिर आया हमारे पास यह आई इस लिहाँ से आप चेक करें कि इनके order तो सेम हो गए हैं अब element भी एक जैसे होने चाहिए तो देखें B का पहला element है 3 जबके D का है 5 तो यह बराबर नहीं है तो यह बराबर नहीं हो सकते हैं इसका मतलब है B और D बराबर नहीं हो सकते हैं अब B को चेक करते हैं I के साथ इसका पहला element 3 ठीक है जी अब दूसरे element की तरफ यहाँ 5 यहाँ 5 दोनों element भी equal है order भी सेम है तो इसका मतलब हुआ B equal हो गया I के अब I जो है वो D के equal नहीं हो सकता क्योंकि I का पहला element है 3 और इसका है 5 अब देखें के हमारे पास यह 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 और यह अब आते हैं 2 by 2 matrices की तरफ तो पहले matrices देखते हैं जिनके order 2 by 2 है पहला matrix है E दूसरा matrix 2 by 2 के साथ H और तीसरा matrix है J अब यह तीन matrices हैं अब हमने यह चेक करना है कि क्या यह तीनों एक दूसरे के equal हैं या इन में से जो equal हैं वो कौन से हैं तो देखें E में पहला element है 4 H में भी 4 और J में भी 4 ठीक है दूसरे element की तरफ चलते हैं 0 इसका 0 इसका भी 0 दूनों element से ही तीसरे element की तरफ देखते हैं 6 है इसका 6 इसका भी 6 तीनों element बराबर आगए 4th element की तरफ देखते हैं 2 तो चारो element भी बराबर है order भी same और element भी same इसका मतलब है कि यह तीनों matrices एक दूसरे के equal हैं तो हम इनको इस तरह लिख सकते हैं अब next चलते हैं 2 by 1 order के साथ तो 2 by 1 वाले देखें एक है F दूसरा matrix है जी और तीसरा देखें कोई और नहीं दो यह जी अब इनके element को भी चेक करते हैं कि पहले element 2 इसका भी 2 इसका पहले element 6 इसका भी दूसरा element 6 इसका भी दूसरा 6 element भी equal है order भी same है तो इस तरह हम कह सकते हैं F is equal to G exercise 1.1 और question number 3 है आपने small A, small B, small C और small D की value निकालनी हैं जबके दो matrices एक दूसरे के equal हैं तो हम condition का इस्तमाल करते हैं के given matrices are equal equal matrices होने की सूरत में इनके जो element हैं ये equal होते हैं मतलब हुआ A plus C equal होना चाहिए 0 के उसके बाद A plus 2 B equal होना चाहिए minus 7 के C minus 1 equal होना चाहिए 3 के इसके और 4 D plus 6 equal होना चाहिए 2 D के अब आप देखें कि यहां से हम A की value निकाल सकते हैं जो के equal होना चाहिए यहां इस equation में देखें कि C की value असानी से निकाल आईगी तो 3 plus 1 यह इदर चला गया और C की value आगई 4 अब C की यह वाली value हम यहां put करते हैं putting the value of C तो C की value पुट करते हैं तो C की जगा हम लिख सकते हैं plus 4 तो A is equal to minus 4 तो A की value निकाली है minus 4 अब A का यहां इस्तमाल हो रहा है तो यहां भी लिखते हैं putting the value of A A की value पुट करते हैं जो के minus 4 है और 2B is equal to minus 7 plus 4 और B की value आपको आगए minus 3 divided by 2 अब यहां देखें के 4D minus 2D plus 6 equal to 0 यह 2D हम left side पर ले आएं तो 2D is equal to minus 6 यह 6 right side पर ले गए और D is equal to minus 6 over 2 D is equal to minus 3 तो तीनों चारों अन्नाउन A, B, C और D जो थे उनकी values आपने मलूँ कर ले कर दो… उनकी कर – का cका भी जो 1 कर फसला हम पर वई शो ऑना का बयो जा दो जाओगगगचल आपागड़ झालवार बो